गौतम उस समय के हर मशूर गुरू के पास गए उनकी बहुत धिक शम्ता और ग्यान पानी की लालसा इतनी तीवर थी कि जो चीज समझने में बाकी लोगों को सालों लग जाते थे वो कुछ हफ्तों में ही सीख लेते थे समाधी की आठ हवस्थाएं होती है गौतम ने उन सभी अवस्थाओं को प्राप्त कर लिया था मगर फिर भी वो जानते थे कि ये जीवन की संपूर्टा नहीं है उनके अंदर अब भी ग्यान पाने की तीव रिच्छा थी जब सारे उपाए बेकार हो गए तो उन्होंने अंतिम मार्क का सहारा लिया जिसे समाना कहते हैं समाना साधकों की जीवन के सबसे मूलभूत पहलूँ में से एक ये है कि वो कभी भोजन नहीं मांते बस चलते रहते हैं, चलते रहते हैं गौतम ने इस मार्क को इतनी कठोर्दा से अपनाया कि वो उस दिशा में नहीं जाते थे जिधर भोजन मिलने की संभादना होती थी वो बस सीधा चलते थे इस प्रक्रिया में उन्होंने अपने शरीर को इतना नश्ट कर लिया वो इतने कमजोर हो गए कि वो बस हड्डियों का धाचा बन कर रह गए वो कभी भोजन की तलाश में नहीं जाते थे उन्हें जब भोजन दिया जाता था तब ही खाते थे एक दिन वो नीरांजना नदी के तट पर पहुँचे जुद्धो फुट गहरी एक छोटी सी धारा थी और उसका प्रवा थोड़ा तेज धार उन्होंने धारा को पार करने की कोशिश की आधी दूरी पर वो आगे बढ़ने में असमर्थ हो गए उनके शरीर में और शक्ती नहीं थी वहाँ एक पेड की तूटी हुई टहनी थी जिसे उन्होंने पकड़ लिया पता नहीं वो कितनी देर तक वहाँ खड़े रहे शारेरिक कमजूरी की वज़य से उन्हें वो समय बहुत लंबा लगा होगा वो कुछ मिंटों का समय भी हो सकता है या कुछ घंटे भी मगर उनके अनुभव में वो समय बहुत लंबा था वो बस वहीं अटके रहे उनके अंदर अगला कदम उठाने की ताकत नहीं थी मगर वो हार मानने वालों में से नहीं थे अचानक उन्हें है अशास हुआ कि उनकी समस्या ये है कि वो आत्म ग्यान को पाने की कोशिश कर रहे हैं फिर वो शूर्ण्य हो गए अचानक उनके अंदर नदी पार करने के लिए कुछ कदम आगे बढ़ाने की ताकत आ गए वो जाकर उस बोधी व्रिक्ष के नीचे बैठ गए वहाँ बैठ कर उन्होंने निश्चे किया मैं यहीं बैठूंगा या तो मैं आत्मग्यान प्राप्त कर लूँगा या यहीं प्राण प्याग दूँगा मैं यहां से नहीं उठूंगा और वो बैठ गए पूर निमा का चंदर उग रहा था और उन्होंने परमग्यान प्राप्त किया और परमानंद की अवस्था में वहां बैठे रहे